श्री गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद रखता हूं कि आप सब मजे में होंगे। मैं हूं चिराग दारूवाला। आज हम बात करेंगे कि आज का दिन यानी कि 14 दिसंबर 2023 का यह दिन आप सभी के लिए कैसा रहेगा। शुरुआत करते हैं मेष राशि से। गणेश जी कहते हैं कि आज आपका दिन मिश्रित फलदायी रहेगा। काम में असफलता या कोई महत्वपूर्ण अनुबंध रद्द होने से चिड़चिड़ापन हो सकता है। आप विवेक से काम लेंगे। धार्मिक गतिविधियों में शामिल होने से आपकी मानसिक शक्ति बढ़ेगी। आज किसी नए काम या संग्रह में पैसा लगाने से बचें, ध्यान रखें, वरना धन की हानि प्रबल संभावना दिख रही है। स्वास्थ्य संबंधित कुछ नई छोटी-मोटी परेशानियां उत्पन्न हो सकती है। वृषभ राशि, गणेश जी कहते हैं कि आज आप अपनी पारिवारिक समस्याओं का स्थायी समाधान पा सकेंगे। पूजा पाठ के आयोजन की योजना भी बनेगी। आज व्यवसायिक क्षेत्र पर अधिक ध्यान देने से कार्य समय सर पूरे होंगे। जमीन जायदाद या सरकारी काम भविष्य में लंबित रहेंगे। बेहतर होगा कि आज इन पर समय बर्बाद ना करें। मिथुन राशि, गणेश जी कहते हैं कि आज आप अधूरे काम पूरे करने की जल्दी में ही रहेंगे। ध्यान रखें, जल्दबाजी के कारण कुछ काम बिगड़ सकते हैं। कार्य क्षेत्र में अपनी गलती का गुस्सा किसी और पर निकालने से गर्मी बढ़ेगी। फिर भी ज़्यादातर काम समय से थोड़ा विलंब से पूरे होंगे। धार्मिक गतिविधियों में भी विशेष रुचि आप लेंगे और काले जादू का भी प्रयोग आप कर सकते हैं। पारिवारिक वातावरण मध्यम रहेगा। कर्क राशि, गणेश जी कहते हैं कि आज आपके द्वारा बनाई गई योजनाएं जल्द ही फलीभूत हो सकती है। सभी महत्वपूर्ण कार्य आज आसानी से पूरे होने की संभावना होगी। काम की व्यस्तता के कारण घर के कामों को नज़रअंदाज करना पारिवारिक समस्याओं का कारण बन सकते हैं। यदि आप धार्मिक गतिविधियों में विश्वास रखते हैं तो भी आप उन्हें समय नहीं दे पाएंगे और तंत्र मंत्र में अधिक रुचि आपकी हो सकती है। आज घर के बुजुर्गों और अधिकारियों से आपको सावधान रहना है। मतभेद के कारण तीखी बहस भी हो सकती है। सिंह राशि, गणेश जी कहते हैं कि आज आप पैसों की कमी के बावजूद भी खुश रहने के सफल प्रयास करेंगे। संतुष्ट स्वभाव आज आपको अनावश्यक झंझटों से बचाएगा, लेकिन महिलाएं एक बार जिद्दी हो जाएं तो पूरा काम करके ही मानेंगी। अगर आप अपने रिलेशनशिप को नेक्स्ट लेवल पर ले जाना चाहते हैं, शादी का विचार कर रहे हैं, अपने पार्टनर को परिवार वालों से मिलाना चाहते हैं, तो आज के दिन उसका प्लानिंग कर सकते हैं। जरूर से आपको मुनाफा, फायदा देखने को मिलेगा। कन्या राशि, गणेश जी कहते हैं कि आज का दिन आरंभिक भाग आलस्य में बीतेगा। इसके बाद लापरवाही करते हुए भी शेष दिन सुख शांति से व्यतीत आप करेंगे। मित्र, प्रियजनों के साथ योजनाओं पर खुलकर चर्चा करेंगे। दोपहर में कुछ समय के लिए स्थिति परेशानी भरी हो सकती है। जल्दबाजी में कोई भी फैसला आपको नहीं लेना है। पारिवारिक सदस्यों से लाभ होने की भी संभावना दिख रही है। तुला राशि, गणेश जी कहते हैं कि आज आपको प्रत्येक कार्य में सावधानी बरतने की सलाह दे रहे हैं हम। जल्दबाजी में लिए गए फैसले से धन के साथ साथ सम्मान की भी हानि आपको हो सकती है। आर्थिक दृष्टि से दिन निराशाजनक रहेगा क्योंकि जरूरत के समय आपको कर्ज नहीं मिलेगा। मन में गलत विचार भरे रहने से स्वास्थ्य पर बुरा असर पड़ सकता है। आज का दिन धैर्यपूर्वक व्यतीत करें। वृश्चिक राशि, गणेश जी कहते हैं कि आज का दिन का पहला भाग नई उलझनें लेकर आ सकता है। जिद्दी होने से व्यापार में घाटा भी हो सकता है और अपनों से भी दूरी हो सकती है। आज किसी भी बात पर प्रक्रिया देने से पहले अच्छी तरह से सोच विचार कर ले, नहीं तो छोटी सी बात का बतंगड़ बनते देर नहीं लगेगी। दोपहर बाद स्थिति धीरे धीरे नियंत्रण में आने लगेगी। आपसी प्रेम बढ़ेगा, समाज में आपको मान सम्मान मिलेगा। धनु राशि, गणेश जी कहते हैं कि आज यदि परिस्थितियाँ आपके अनुकूल रही तो आपको लाभ के कई अवसर मिलेंगे, लेकिन अज्ञानता या गलत सलाह के कारण लाभ संदिग्ध रहेगा। रुक रुक कर लाभ होने के कारण आप धन संचय नहीं कर पाएंगे। घर में सुख के साधनों में वृद्धि होगी और इस पर खर्च भी अधिक होगा। आज पारिवारिक जिम्मेदारियां निभाने से आप पीछे नहीं हटेंगे। स्वास्थ्य को लेकर कुछ समय के लिए परेशानियां की स्थिति रह सकती है। मकर राशि, गणेश जी कहते हैं कि आज का दिन अधिकांश समय शांति से बीतेंगे, बीतेगा। कुछ आर्थिक परेशानियां हो सकती है, लेकिन आज आप मानसिक रूप से मजबूत होंगे। लाभ हानि की चिंता किए बिना आप हर एक कार्य को पूरा करेंगे। आप अगर अपने पार्टनर के साथ कोई यात्रा पर जाने का विचार कर रहे हैं तो उसका प्लानिंग कर सकते हैं। आज के दिन आपस में प्रेम बढ़ सकता है और जो मनमुटाव चल रहा था वो मनमुटाव भी अब धीरे-धीरे दूर होता नजर आ रहा है। कुंभ राशि, गणेश जी कहते हैं कि आज का दिन विपरीत परिणाम देने वाला रहेगा। परिवार में किसी सदस्य का स्वास्थ्य अचानक खराब होने से अनावश्यक चिंता रह सकती है और दवाइयों पर खर्च भी बढ़ेगा। समय कम होने के कारण आपको नए काम के विस्तार का विचार टालना पड़ सकता है। सरकारी कार्यों से आपको लाभ होगा, अटके हुए पैसे मिल सकते हैं, कानूनी मसले सुलझेंगे।
परिवार में सामंजस्य बना रहेगा। मीन राशि, गणेश जी कहते हैं कि आज का दिन अधिकांश भाग आशा से अधिक शुभ रहेगा। आज आप और भी अप्रत्याशित घटनाएं देखेंगे, पर आपको मन से ज़्यादा विचार नहीं करना है। समाज में मान सम्मान मिलेगा, वृद्धि होगी। आपके आय के रास्ते खुलेंगे। यदि थोड़ा प्रयास करेंगे तो बेरोजगारों को अच्छा रोजगार भी उपलब्ध हो सकता है। सफलता के योग दिख रहे हैं। परिवार में खुशी का माहौल रहेगा और स्वास्थ्य में सुधार होगा। तो दोस्तों, आज का दिन आप सभी के लिए जबरदस्त रहेगा। जो करना है, जैसे करना है, कर लीजिए। हम कल वापस सुबह मिलते हैं, तब तक आप सब खुश रहें। श्री गणेशाय नमः।